हेलो फ्रेंड्स, मेरी family kitchen में आप सबका है स्वागत। तो आज मैं बनाऊंगी gajar ka halwa, बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी। तो बहुत ही आसान है इसको बनाना। मैं किस तरीके से बनाती हूँ gajar ka halwa वो मैं आपको बताऊंगी। बहुत ही टेस्टी बनता है इस तरीके से और बहुत ही जल्दी भी बन जाता है। तो वीडियो को ज़रूर देखना पूरा। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर एक लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। gajar ka halwa बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली एक किलो गाजर।
इस तरीके से इसको देखिए छील लिया है रेजर से, बढ़िया से पहले धुल लिया था, उसके बाद ये छील लिया है। एक किलो यहाँ पर ली है और ये देखिए जो पीछे का डंठल होता है वो निकाल दिया है। अब इसे कद्दूकस करना है मुझे।
तो थाली ले ली है मैंने यहाँ पर और एक कद्दूकस ले लिया है और गाजर को करना है अब कद्दूकस, आराम से कर लेना है।
मीडियम वाली से इसको कद्दूकस कर लेना है, बड़े आराम से देखिए कद्दूकस हो जाती है।
तो यहाँ एक ज़रूरी बात, जब भी हम गाजर या देखिए कुछ भी जैसे लौकी वगैरह कद्दूकस करते हैं तो आप कद्दूकस को अच्छे टाइट से पकड़िए तो कभी भी आपका हाथ नहीं छिलेगा। ये बात आपको हमेशा याद रखनी है। तो आराम से कद्दूकस हो जाती है, कितनी भी आप गाजर कद्दूकस कर लें या फिर लौकी। तो इस तरीके से मुझे कद्दूकस कर लेनी है। मीडियम साइज से मैंने कद्दूकस किया है, ना छोटा ना बड़ा। बड़ा होता है ना तो टाइम लगता है ना पकने में गाजर को। तो इस तरीके से मैं कद्दूकस कर ले रही हूँ और बहुत ही टेस्टी halwa इस तरीके से बनता है जिस तरीके से मैं बता रही हूँ आपको। इस तरीके से फ्रेंड ज़रूर बनाना, बहुत ही टेस्टी halwa बनता है। सर्दियों में gajar ka halwa खा के मज़ा ही आ जाता है, तो ज़रूर बनाएं इस तरीके से। तो यहाँ कद्दूकस हो चुकी है, तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ।
गैस पर कढ़ाई रख दी है और मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच घी डालना है।
तो पूरी ट्रिक के साथ बताएंगे gajar ka halwa बनाना, बहुत ही टेस्टी बनता है और जल्दी भी बनता है। तो यहाँ पर देखिए घी मेल्ट हो गया है। जैसे ही घी मेल्ट हो जाए अब इसमें जो ड्राई फ्रूट्स डालेंगे ना halwa में, मैं काजू डालूंगी इसमें। और काजू तो जान है गाजर के हलवे की। गाजर के हलवे में काजू बहुत ही बढ़िया लगते हैं और आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, ये कोई इशू नहीं है। और यहाँ पर जो काजू है उनको हल्का सा रोस्ट करना है और इसको निकाल लेना है। तो घी मैंने उतना ही डाला था कि रोस्ट हो जाए और थोड़ा सा बच जाए, बस। आपको घी ज़रूर डालना है और इसी घी में डालना है ये कसी हुई गाजर जो कद्दूकस करके रखी है गाजर, उसको डाल देंगे। तो ज़रूर घी इसमें ऐड करें, इससे ही वो होता है जो gajar ka halwa का टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया आता है, बहुत ही सौंधापन आता है। तो ज़रूर ऐड करें। और गाजर है वो चिपकती नहीं है कढ़ाई में। अब बस जो गाजर है अच्छे से मिक्स कर देना है घी में बढ़िया से और घुमा देना है, बढ़िया से मिक्स कर लेना है चारों तरफ से। और जैसे ही गाजर है अच्छे से मिक्स हो जाए घी में, उसके बाद ऐड कर देनी है इसमें चीनी। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी भरकर चीनी ली, लगभग 300 ग्राम चीनी होगी।
और यहाँ चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं कि जैसा आपको मीठा halwa चाहिए। एक किलो गाजर के हिसाब से इतनी चीनी इनफ है, आराम से मीठा हो जाता है। तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो बढ़िया से चीनी को मिक्स कर लेना है, गाजर और चीनी को अच्छे से मिक्स कर देना है। तो जैसे ही चीनी मिल्ट होती है उसी चीनी से जो गाजर है अच्छे से पकती है। तो बढ़िया से मैं मिक्स कर ले रही हूँ। gajar ka halwa बनाना बहुत ही आसान है। कुछ चीज़ों का ध्यान रखें तो halwa जो है ना बहुत ही टेस्टी बनता है, खाने में मज़ा ही आ जाता है। तो देखिए जैसे ही चीनी मिल्ट होने लगी, अच्छे से मिल्ट हो जाती है, तो इसी चीनी के पानी से ही ये गाजर पक जाती है आराम से। तो दो से तीन मिनट मैंने इसको देखिए पका लिया है। तो देखिए जब तक पकाना है, जब तक पूरी तरीके से ये पानी ख़त्म ना हो जाए, उसी पानी से ये देखिए जो गाजर है पक जाती है चीनी के पानी से। तो बढ़िया से पका लेनी है और मीडियम टू हाई गैस मैंने यहाँ पर रखी है।
अब देखिए यहाँ पर देखिए पानी देखिए एकदम से कम हो गया, बिल्कुल देखिए इस तरीके से हो जाए। जब हमें गैस थोड़ी सी मीडियम कर देनी है, लो टू मीडियम कर देनी है, जिससे अच्छे से गाजर पक जाए। तो यहाँ पर हल्की कर दी है थोड़ा, देखिए इस तरीके से यहाँ पर देखेंगे कि गाजर हमारी पकी के नहीं पकी। थोड़ी यहाँ पर देखिए अभी कसर है, तो अभी पानी भी है, तो इससे मॉइस्चर से पक जाएगी, थोड़े सही से पक जाए। उसके बाद लास्ट में इस तरीके से और फैला देना है, थोड़ा पानी मर जाए और गैस को थोड़ा हाई कर लेना है। जब
तो जब भी आप halwa बनाएं गाजर का तो ये छोटी-छोटी चीज़ों को ज़रूर फॉलो करें। इससे जो मेरा halwa है ना बहुत ही टेस्टी बनता है और, और जल्दी भी बनकर तैयार होता है। जैसे ही ये देखिए थोड़ा आधा मिनट हो जाए वैसे ही फिर उलट पलट कर देना है। बिल्कुल ये जो पानी है उसको सुखाना है।
मैं यहाँ पर आपको गाजर दिखाती हूँ, बिल्कुल देखिए इसको इस तरीके से मैश करेंगे, देखिए बिल्कुल मैश हो रही है, तो हमारी गाजर अच्छे से पक चुकी है। इस स्टेज पर हमें गैस को बिल्कुल लो कर देनी है या फिर आप बंद कर दीजिए।
जब इसमें मावा ऐड करें तो यहाँ मैंने एक कटोरी भर कर लिया है मावा। तो दो लीटर दूध से बनाया था, घर पर ही बनाया था, कल बनाया। तो इस तरीके से मैंने इसको मावा को देखिए बनाया, इतना ढीला बनाया है और फ्रिज से बाहर निकाल दिया था दो घंटे पहले। तो अब बस खोया को डाल देना है और मिक्स कर देना अच्छे से। तो मैंने आधा खोया भी डाल दिया है और इसको मिक्स कर लेना। और गैस को मैंने बिल्कुल लो रखा है, आप बंद भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और बढ़िया से कढ़ाई को पकड़ लेनी है, पहले आप किसी संसी से पकड़ लें या कपड़े से। और मैंने यहाँ पर पूरा खोया डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है। तो अगर आपको मेरे तरीके से halwa बनाना पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कर लेना फ्रेंड्स, और एक कमेंट कर कर बताना कि halwa किस किस को पसंद है सर्दियों में खाना।
और देखिए बढ़िया से यहाँ पर बनकर है तैयार। ये देखिए गाजर का हलवा, तो थोड़े से मैंने यहाँ पर काजू डाल दिए अभी और थोड़े से बाद में डालेंगे, थोड़े दिखने चाहिए ना। गाजर के हलवे में काजू बहुत ही बढ़िया लगते हैं। और रोस्ट कर कर डालिए। ये देखिए ड्राई फ्रूट जो डालेंगे, कोई भी ड्राई फ्रूट आप डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर निकाल लिया है प्लेट में, बढ़िया से देखिए काजू से डेकोरेट कर दिया है, ऊपर से थोड़ा सा मावा भी डाल दिया है, खोया। और तो देखिए बेहतरीन शानदार टेस्टी हेल्दी halwa बनकर है तैयार। तो मेरे तरीके से आपको halwa बनाना पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर लेना फ्रेंड। तो कैसा लगा है gajar ka halwa बनाना एक कमेंट कर कर भी जरूर बताना। और सर्दियों में बनाए gajar ka halwa इस तरीके से बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनता है और टेस्टी हेल्दी सर्दियों में कड़ाके की ठंड में ये बनाइए gajar ka halwa, मज़ा ही आ जाता है।
तो।
gajar ka halwa बनाना आपको पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर लेना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना। तो आप भी खाइए halwa को, टेस्ट करिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।